सद्यों से यह विश्वास बना आ रहा है कि अधिक जुताई की जाने पर अधिक पैदावार प्राप्त होगी लेकिन यह बात हर बार खरी नहीं उतरती खेत की तैयारी में जुताई के लिए पैसा तो खर्च होता ही है साथी भूमी की जैविक शक्ती भी कम होती है नए युक की नई मशीन जीरो टिल से अब किसान बिना जुताई के ही गेहूं की बुआई कर सकते हैं जीरो टिल मशीन की विशेश्टा यह है कि इससे गेहूं की बुआई लाइन से की जाती है एक ही बार में समूचे खेत की बुआई हो जाती है इस मशीन में 9 से 12 फाले या 20 बने होते हैं यह बिना तयार किये हुए खेत में ही एक चीरा बनाते हुए बीजों को 3 से 5 सेंटीमीटर की गहराई पर डालते हुए चला जाता है इस मशीन से लगभग एक एकड के खेत की बुआई एक घंटे में की जा सकती है आम तोर पर धान की कटाई के बाद खेत की तयारी में कम से कम 5 से 6 बार जुताई करनी पड़ती है पाटा चलाना पड़ता है जिससे कम से कम 8 से 9 बार खेत में ट्रैक्टर चलता है ऐसी पारमपरी की विधी में धन खर्च होता है, मेहनत जादा लगती है और समय भी अधिक लग जाता है यदि गेहूं की बुआई बिना जोते खेत में की जाए तो समय के साथ साथ डीजल पे खर्च होने वाले रुपए की भी बचत होती है जीरो टिल से बुआई करते समय ध्यान देने योगी बात हैं बुआई तीन से पांच सेंटिमीटर की गहराई में करनी चाहिए नमी कम होने पर हलकी सीचाई कर देनी चाहिए जीरो टिल मशीन से बुवाई करते समय केवल दानेदार उर्वरकों का ही प्रयोग करना चाहिए बुवाई पूर्व खर्पत्वार नियंत्रण यदि खेत में खर्पत्वार हों तो बुवाई से पूर्व खर्पत्वार नाशी उर्वरकों का प्रयोग करें बीज उपचार बीज उपचार करने से बीज की अंकुरन ख्षमता बढ़ती है साथ ही दाना अच्छा निकलता है बीज दर जीरो टिल से बुवाई करने के लिए बीज की मात्रा 40-45 किलोग्राम प्रती एकड या लगभग 2-5 किलो प्रती कठा उप्युक्त होती है सीचाई प्रबंधन पहली सीचाई बुवाई के 20-25 दिनों पर ताजमूल अवस्था में दूसरी सीचाई बुवाई के 40-45 दिन पर कल्ले निकलते समें तीसरी सीचाई बुवाई के 60-65 दिन पर गाठें बनते समें चोथी सीचाई बुवाई के 80-85 दिन पर पुष्पा वस्था के समें पांचवी सिंचाई बुआई के 100 से 105 दिन पर दुगधा अवस्ता के समय, अन्तिम सिंचाई बुआई के 115 से 120 दिन पर दाने भरते समय, खरपतवार नियंतरण, जीरो टिल से बुआई करने पर खेट की जुताई नहीं होने के कारण खरपतवार कम उगते हैं, साथी जीरो टिल से बुआई करने पर खाद की पूरी मात्रा पौधे ले लेते हैं, जीरो टिल के लाब, खेट तयारी में कम लागत वा कम खर्च में बीच की बुआई हो जाती है, मृदा अपरदन कम होता है, खरपतवार कम उगते हैं, जीरो टिल मशीन से बुआई करने पर खाद की पूरी मात्रा पौधे ले लेते हैं, तथा अन्य खरपतवार उसका प्रयोग नहीं कर पाते, जिससे उनकी बढ़वार नहीं होती और उपज अच्छी मिलती है, समय पर बुआई हो जाने से उपज अच्छी निकलती है, कर दो जाने से उनकी बढ़वार नहीं होती है, कर दो जाने से उनकी बढ़वार नहीं होती है,